कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी की लिखी कहानी, ससुराल का वास। ससुराल के भी क्या कहने हैं? धरातल पर वह एक निराली ही चीज है। कवि ने कहा भी है कि इस असार संसार में ससुराल ही सार है। ससुराल में यदि एक दो दिलचस्प सालियां भी हों तो बहार ही बहार है। ससुराल अमीर हो या गरीब, बढ़िया हो या घटिया, यह हम दामादों के विचार का विषय नहीं। और हम चाहे जैसे चपरगट्टू, फटेहाल, आवारागर्द हों, इससे भी कोई बहस नहीं। ससुराल में तो हम लाट साहब ही बनकर रहेंगे और ससुराल वालों को सिर के बल हमारी अर्दली में खड़ा रहना ही पड़ेगा। हमें ससुराल सिर्फ दो चार बार ही जाने का मौका मिला था। दो चार दिन रहकर चले आया करते थे। श्रीमती को विदा करा लाते थे। वे दो चार दिन ऐसी मौज बहार में बीतते थे कि बरसों उसी के सपने दिखा करते थे। हम भी रेशमी कुर्ता और नई फेल्ट तथा कामदार जूता पहनकर गौरी बाबू की सोने की घड़ी मांगकर और उसे कलाई पर बांधकर तथा उन्हीं की चांदी की मूठ की छड़ी और चमड़े का सूटकेस मांगकर ठाट से जाते। बात बात में नखरे करते, पचास बार ना करने पर नाश्ता दो उंगलियों से उठाकर खाते, सौ बार कहने पर खाने को उठते, रोज गालों पर सेफ्टी रेजर फेरते, खूब सावधानी से हंसते और मौका पाकर डींगे भी हाँकते थे। रोजगार धंधा हमारा कुछ था नहीं, पढ़े लिखे भी सूक्ष्म ही हैं, पर ससुराल में हम यह सब भूल जाते थे। किस्मत की बात देखिए, ससुराल भी हमको मिली टटपूंजिया। ब्याह से पहले हम ससुराल के बड़े बड़े सपने देखा करते थे। गौरी बाबू के ससुराल हम गए हैं, क्या शान का महल है, मोटर है, नौकर चाकर हैं, दास दासियां हैं, चार सालियां चांद के टुकड़े हैं। सब लोग उन्हें राजा जी और हमें कुंवर जी कहते थे। चलती बार हमें भी जोड़ा कपड़ा और नकदी मिलती थी। गौरी बाबू तो छकड़ा भर लाते थे। हम सोचा करते थे ससुराल एक दिन मिलेगी हमको भी। यह सोचना तो सच्चा हुआ। ससुराल मिली और फिर मिली, पर मिली सटर पटर। ससुर जी चालीस रुपए के क्लर्क थे। किराए का साधारण मकान था। एक साली थी, वो बहुत छोटी थी। साला आवारागर्द था।
सास अलबत्ता बड़ी अच्छी थी, हमें देखते ही बाग बाग हो जाती थी। दिन भर खाने पीने के सरंजाम में ही जुटी रहती। बोलते हुए मुंह से फूल झड़ते थे। फिर भी एक बात की हमें शिकायत थी, हमारी स्त्री सुंदर ना थी। क्यों जी, इसकी शिकायत क्यों ना हो? सभी को सौंदर्य की एक भेंट जीवन में मिलती है, मुझे भी मिलनी चाहिए थी, पर तकदीर का चक्कर ही कहना चाहिए। गौरी बाबू की बहू के सामने मेरी श्रीमती क्या चीज़ है। यदि मैं यह चाहूं कि मेरी स्त्री परी सी सुंदर हो, वो मुझे प्राणों से बढ़कर प्यार करे, तो इसमें बेजा क्या है जी? यही तो मैं चाहता था। वो पतिव्रता, परिश्रमी, सुशीला और मृदुभाषिणी थी, पर प्रकृति की निष्ठुरता से उसे सौंदर्य नहीं मिला था। प्रकृति सौंदर्य निरीक्षण की कुछ कुछ योग्यता मुझमें है, फिर क्या पत्नी सौंदर्य प्रकृति सौंदर्य से बाहर है? क्या मैं अपनी स्त्री को फूलों से सजाना ना चाहता था? पर फूलों से सजने योग्य उसका मुंह होता तभी तो। मैं जानता हूं कि मैं उसे बहुत अधिक प्यार करता था। मैं उसके बिना एक क्षण भी तो नहीं रह सकता था। मेरे मन में प्यास तो थी ही, और इस सब के लिए अपराधी थे मेरे ससुर। यह मेरी पक्की धारणा थी। उन्होंने बड़ी दौड़ धूप से, यत्न से मुझे दामाद बनाया था। वे भले आदमी थे, बहुत ही भले, पर अमीर तो ना थे। जो श्वसुर अमीर नहीं, वो श्वसुर ही क्या? दामाद लोग क्या उनकी भलमनसी को लेकर चाटे, और खासकर उस हालत में जबकि बेटी सुंदर भी नहीं। हर हालत में हमें ससुराल से बहुत सी शिकायतें थीं, फिर भी आखिर ससुराल ही तो थी। जब भी हम वहां पहुंच जाते तो स्वर्ग का सा मजा आता था। इच्छा होती थी कि सदा ससुराल में रहना हो तो मजा है। एक बात हम कहेंगे कि रहे हम किस्मत के धनी, जब जो चाहा होकर रहा। एक ओझा जी ने हमें एक तावीज़ बहुत दिन हुए दिया था और कहा था, बच्चा यह तावीज़ वह असर रखता है कि जो चाहोगे पाओगे। वही हुआ। ससुराल में सदा रहना चाहा, खट से सिलसिला बैठ गया। वहीं नौकरी मिल गई, वह भी ससुर साहब के दफ्तर में। उन्हीं की दौड़ धूप और अफसरों की चिरौरी करने से।
पिताजी ने इस बात का विरोध कर कहा, बेटा रिश्तेदारी में रहना ठीक नहीं, अपने घर में नंगे उघाड़े रहो, कमाओ खाओ, जैसी रूखी सूखी मिले, रिश्तेदारी में रहने से कुछ की आन जाती है। माताजी ने भी कहा, मैंने ब्याह किया तो क्या इसलिए कि हमें छोड़ ससुराल में जा बसेगा? यारों ने कहा, हजरत सास घर जमाई कुत्ता, सो तुम कुत्ता बनने चले हो। कहिए इन मूर्खों को, ससुराल मुख से अनभिज्ञों को क्या कहा जाता। हमने सबकी सुनी, पर की अपने मन की। हमारी श्रीमती की राय हमसे मिलती थी। बस फिर क्या था, एक और एक ग्यारह। एक दिन शुभ दिन और शुभ मुहूर्त में हम खिसक चले। नौकरी बड़ी ही बेढब थी। आधे शहर में बिजली की बत्तियां जलानी पड़ती थी और समय पर बुझानी भी। रात को समय को समय जागना और गली कूचों में पागल कुत्ते की भांति घूमना पड़ता था। वह नज़ाकत लताफत तो इस बार पहले ही दिन से चली गई थी। कभी कभी तार बिगड़ जाता तो घंटों मगज खपाना पड़ता था। तिस पर बाईस रुपए की तनख्वाह। आप ही कहिए क्या किया जाए। ससुराल का वास ठहरा। कपड़े लत्ते जरा ठीक ठाक से रहने चाहिए। सदैव रेशमी कुर्ता और गौरी बाबू की चांदी की मूठ की बेंत तथा सोने की चैन वाली घड़ी लगाकर आता था। वह अब हमेशा को तो मिल ना सकती थी, सो इस बार थी ही नहीं। जूता भी वह साढ़े तीन रुपए वाला था, जिसे दो वर्षों से घसीट रहा था। काम गंदा और पलीत था। कपड़े एक ही दिन में गंदे हो जाते थे, उन्हें रात को धोना पड़ता था। घर में इस प्रकार धोते धोते चमड़े की भांति हो गए थे। ससुराल में आधी रात को धोबी घाट लगाते बड़ी शर्म आती थी। पर चारा क्या था। दस पांच दिन तो खाने पीने का ऐसा झंझट ना रहा। बेचारी सास गर्म खाना लिए बैठी रहती, खिलाकर सोती, चाहे आधी रात हो जाती। अलबत्ता नाश्ते की इस बार शुरू ही से पतंग कट गई थी। पान को भी कोई नहीं पूछता था। घर में कोई पान खाता ही ना था, इसलिए वहां उसका सरंजाम ही ना था। बाजार से पैसा फेंक कर अब पान कौन मंगाए। हमने भी उसकी ऐसी परवाह ना की। पनवाड़ी से दोस्ती कर ली थी, उचापत बांध ली थी। पान, सिगरेट, सोडा, लेमन जब चाहते पाते। तनख्वाह पर हिसाब देने का वादा था। बहरहाल कोई ऐसा कष्ट ना था। काम मजे में चल रहा था।
पहले महीने की तनख्वाह जो मिली तो सास ने कहा, पहली तनख्वाह है, इसे माँ के पास भेज दो, बेचारी खुश हो जाएंगी। तनख्वाह के रुपए माँ को भेजने पर पत्र मिला कि बेटे की कमाई पाई, सिर आंखों पर लगाई, खुशी मनाई, मिठाई बंटवाई। अब क्या फिक्र है, बेटे हुए सयाने, दरिद्र गए बिराने। बेटे, अब बुढ़े बाप को सुख मिलेगा, तुम फलो फूलो। पत्र पढ़कर आनंद ही हुआ, चलो माँ को इतना सुख तो मिला। दूसरे मास की तनख्वाह माता को भेजने में अड़चन पड़ गई। कुछ रुपए तो हलवाई और पनवाड़ी की उचापत में चले गए। यारों ने मिठाइयाँ और पान सिगरेट खाए पिए थे। फिर हमें अब दूध पीने की भी आदत हो गई थी। जूता अब दांत दिखाने लगा था, सो एक जूता भी लेना पड़ा। एक कोट सिलाना आवश्यक हुआ। टोपी को देखकर घिन होती थी, वह भी नई ले ली गई। गरज वह दूसरे मास की तनख्वाह चार दिन में ही फुर हो गई। महीने भर के लिए जेब खर्च कुछ ना बचा। इससे मन को अशांति हुई, पर क्या कर सकते थे। पनवाड़ी और हलवाई की उचापत चल रही थी। उसी का बड़ा आसरा था, क्योंकि अब ससुराल में खाना नहीं मिलता था। कभी सास जी का सिर दुखता था और कभी साली के पैर में दर्द हो जाता था। घर से पिता ने लिखा, बेटे, हम तुम्हारी तनख्वाह की बाट मेह की भांति ताक रहे हैं। तुम्हें मालूम है, बहू के पास ना धोती है ना कपड़े। हम लोग तो नंगे उघाड़े रह सकते हैं, पर बहू को ऐसा कैसे रख सकते हैं। महीना तो बीत गया, तनख्वाह कब मिलेगी? उन्हें क्या मालूम था कि तनख्वाह तो खुर्द-बुर्द भी हो चुकी है। हमने चुप साधना ही ठीक समझा। एक महीना और बीत गया, तनख्वाह आई, मगर हलवाई और पनवाड़ी ही उसका बड़ा भाग ले गए। उनका बिल बढ़ गया था, दोस्त बढ़ गए थे और ससुराल से पेट पूरा नहीं भर पाता था। कुछ रुपए बचे, वह जेब खर्च को रखे। अब हमें इस बात की भी परवाह ना थी कि ससुराल में कुछ ज्यादा खातिर तवाजे हों। हम इस तथ्य को ठीक ठीक समझ गए थे कि रोटियां मिलती है, यह थोड़ा नहीं है। होटल में खाओगे तो आठ रुपए की ठुकेगी। अब हर समय सास का मुंह चढ़ा रहता और सदा ही घी, तेल और आटा दाल घर में नहीं है, इसका रोना रोया करती। परंतु हमने गूंगा और बहरा बनना ही मुनासिब समझा। बेशर्मी पर भी हमें कमर कसनी पड़ी और हम खूब मुस्तैदी से ठीक समय पर खाना खाने पहुंचने लगे, क्योंकि ऐसा अनुभव होने लगा था कि जरा भी देर हुई कि कभी सब्जी नहीं, कभी रोटी नहीं।
एक दिन देखता क्या हूं कि पिताजी श्रीमती जी को इक्के से उतार रहे हैं। इतने दिनों बाद श्रीमती से मिलन होगा, यह देखकर तो मन मयूर नाच उठा, पर पिताजी की लाल पीली मुख मुद्रा देख दिल फड़कने लगा। उन्होंने हमारे प्रणाम का भी उत्तर नहीं दिया, केवल रात भर ठहर कर सुबह चले गए। चलती बार कह गए, हम लोग तो मजदूरी कर खाएंगे, पर अपनी औरत को तो अपनी कमाई खिलाओ। हमने तुम्हें बड़ा किया, सो इसलिए कि औरत को बूढ़े माँ बाप पर छोड़ दो, स्वयं कमा कमा कर ससुर का घर भरो। ससुर का घर भरने की एक ही कही, परंतु हम कह सुन कुछ भी न सके। पिताजी चले गए। हमने देखा श्रीमती जी की इस बार वैसी आवभगत नहीं हुई जैसी सदा होती थी, बल्कि हमने देखा कि दूसरे दिन से सास जी को कोई रोग का पुराना दौरा पड़ गया और श्रीमती जी को चौके चूल्हे में जुट जाना पड़ा। परंतु इससे हमें कुछ हानि ना हुई, बल्कि बेफिक्री हुई, क्योंकि अब खाने पीने का ठीक ठिकाना लग जाएगा। इसकी दिल जमाई हो गई। दो चार दिन तो सही सलामत गुजर गए, पर एक दिन रात को श्रीमती जी से हमारी झड़प हो ही गई। उन्होंने कहा, यहाँ इतने दिन से रह रहे हो, जरा इस पर विचार तो करो। इस काम में भी विचार करने की कुछ गुंजाइश है, यह तो हमने अभी सोचा ना था, इसलिए एकाएक कुछ उत्तर ना देकर हम सोच में पड़ गए। श्रीमती जी ने जरा तेज होकर कहा, क्या सोचने लगे? कुछ सुना मैंने क्या कहा, या चिकने घड़े हो गए हो? मैंने कहा, सुना तो, पर मैंने तो कभी यह बात सोची ही नहीं। यह भी नहीं देखा ये लोग तुम्हारा तिरस्कार करते हैं। नहीं तो मैं इनके पेट की बेटी चार दिन में ही सब समझ गई और तुम इतने दिन में भी नहीं समझे। पर समझकर भी क्या करूं, खाना तो पड़ेगा ही। क्यों, क्या अपनी कमाई नहीं खा सकते थे? खा तो सकता था। तुम जानते नहीं कि मेहमान दो दिन का होता है। तुम खाने कमाने लगे, खाओ कमाओ। बात तो ठीक कहती हो। यह भी नहीं किया कि घर को खर्च भेजते। उन्होंने तुम्हें पाल पोस कर इतना बड़ा किया, अतः वे मुझे भी खिलाएंगे। इसी बूते पर ब्याह किया था, पर कुछ बचा ही नहीं, भेजता कहाँ से? क्यों नहीं बचा, कहाँ खर्च किया? रोटी तो पराए आसरे खाते रहे। श्रीमती की बातें तीखी और सच्ची लगी, चुभने लगी। हमने क्रुद्ध स्वर में कहा, चुप रहो, सुबह इस विषय में विचार करेंगे।
उन्होंने चुप्पी साध ली। नहीं कह सकते कि वे रोने लगी या सोने, पर हमें नींद नहीं आई। हमने रात भर यही सोचा कि सचमुच पराए आसरे रोटी खाते रहे। सुबह उठते ही हमने अपना निर्णय कर लिया। हमने ससुर से कहा, हमारा इरादा अलग मकान लेकर रहने का है। ससुर कुछ देर सोचकर बोले, इसके लिए ऐसी जल्दी क्या है? यह भी घर है, यहीं रहो। यह तो ठीक है, पर एक दिन की बात तो है नहीं। अलग रहोगे तो खर्च बढ़ेगा, अकेली लड़की रहेगी कैसे? लोग भी क्या कहेंगे? लोगों के कहने का क्या है, जैसे बनेगा गुजारा कर लेंगे। सास पर मुकदमा पहुंचा। उन्होंने फैसला दिया, यहीं रहें और अपने वेतन से खर्च चलाएं। यही निर्णय हो गया, परंतु अपने वेतन से खर्च चलाएं कैसे? उसका अधिकांश तो बाबूगिरी और दोस्तों में खर्च हो जाता था। स्त्री के आ जाने से भी कुछ मद बढ़ गई। उसमें से दस पांच रुपए सास जी के पल्ले पड़ने लगे। धीरे धीरे अशांति और कलह ने धर पकड़ा। माँ बेटियों में जरा जरा सी बातों पर पहले मन मुटाव हुआ, नित्य मौन कोप हुआ, फिर खूब धूमधाम से वाकयुद्ध हुआ। आए दिन उपद्रव होने लगे। साले साहब को पर निकल आए। आवाज कस कस कर कुत्ते का संबोधन जीजाजी को देने लगे। साली का मधुवर्षण भी अब कुटिल दृष्टि में बदल गया। उस दिन कोई त्योहार था। हमने नया सूट सिलवाया था, वह पहना। मांग पट्टी से ठीक हुए। एक पान का बीड़ा पत्नी से मांगा और जरा दोस्तों की झांकी में निकलने की तैयारी की। साली ने भीतर घुसते हुए ताने भरी मुस्कुराहट से कहा, कहाँ चले नवाब साहब, आज तो बड़े गहरे ठाठ हैं। ससुर साहब बैठे हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। बोले, क्यों नहीं, बेमुल्क नवाब जो ठहरे। सास भी बोल उठी, खाने के वक्त तो आ ही जाएंगे। बुरा तो लगा, पर हम झंझट से घबराते बहुत कम हैं। हाँ, श्रीमती जी वहीं बैठी थीं। बोली, अम्मा, कोई नवाबी करता है तो अपने पर ही करता है, किसी दूसरे पर नहीं। तुम्हारी आंखों में क्यों खटकता है? सास ने गरज कर कहा, यह तू हमारी कोख फाड़कर जन्मी है, खसम की तरफ हमारे सामने मुंह फाड़कर बोलती है। अरे अभागिनी, तुम लोगों को शर्म भी नहीं आती? यह नवाबी करने को रुपए लुटाए जाते हैं। यह भी खबर है कि खाने को कहाँ से आता है। हमने बेटी दी है या दुनिया का पेट भरने का ठेका लिया है, जो गोड़े डालकर घर में पड़े हैं। ससुर जी बोले, अकल तो उसकी देखो जिसने बेटे बहू को दूसरों के द्वार पर डाल दिया। खुद बेफिक्र हैं, अब इन्हें जिंदगी भर कमा कमा कर खिलाते रहो।
इसके आगे जो कुछ हुआ वह ना कहना ही अच्छा है। परिणाम स्वरूप श्रीमती ने भी मुझे ऐसी ऐसी सुनाई कि मैं खड़े खड़े गड़ गया। उन्होंने बाल नोच डाले, कपड़े फाड़ डाले और कहा, ऐसे बेशर्म की औरत होने की अपेक्षा रांड बेवा होती तो अच्छा था। मेरी आंखें खुल गईं। मैं चुपचाप बाहर आया और सीधा दफ्तर पहुंचा। इस्तीफा दिया और एक दोस्त से कुछ रुपए उधार ले इक्का साथ लिए घर आया। आवश्यक सामान बांध लिया, श्रीमती जी को बैठाया और घर आकर माता पिता के चरणों में प्रणाम किया। तब से उस नरक रूपी ससुराल की ओर अभी तक मुंह नहीं किया है। अभी आप आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी की लिखी कहानी ससुराल का वास सुन रहे थे। इसी प्रकार की साहित्यिक कहानियां सुनने के लिए कथा साहित्य में अपना साथ हमेशा बनाए रखिएगा। धन्यवाद।